दोस्तों अगर आपको आपके RC plane के flying experience को और बहतर बनाना है तो उसके लिए महेंगे flight controllers में आपको पैसा बरबाद करने की जरुवत नहीं है If you are a beginner तो market में NX4 Evo नाम का एक flight controller system मिलता है जो 2000 रुपे से भी सस्ता है और इस flight controller system को आप आपके RC plane में लगा कर उस flight को stable बना सकते हो ये flight controller system friends automatic नहीं है बस manual है तो इसमें manual आपको कुछ adjustment करने पड़ेंगे खुद से जो बहुत ही simple है तो सबसे पहले बता देता हूँ कि इसके अंदर आपको box में क्या मिलता है तो आपको मिलता है सबसे पहले तो NX4 Evo flight controller ये NX3 का upgraded version है इसमें आपको total 4 modes मिल जाते हैं जिने हम अभी discuss करेंगे उसके बाद इसमें मिलता है आपको एक छोटा सा screwdriver इसमें कुछ जो manual adjustment मैंने बोले थे वो करने के लिए और इसमें 2 double sided pads मिल जाते हैं ताकि आप इस flight controller को आपके flight में चिपका पाओ जहाँ पर भी आपके RC plane का center of gravity है वहाँ पे बीच ओ बीच इसे लगा देना है और इसे लगाने के लिए इसका जो forward direction है वो इसके उपर mention printed होता है तो for example जैसा यहाँ पर एक plane मैंने demonstration के लिए बनाया है paper के उपर तो उसकी direction दी है तो plane इस direction में fly करेगा तो ये direction और इसका arrow match होना चाहिए तो इसी direction में आपको लगाना है इस flight controller को अगर आप उल्टा लगा दोगे तो आपका plane crash करेगा इसमें total 4 modes मिल जाते हैं जैसा मैंने पहले बताया था single aileron, dual ailerons, delta और V-tail तो basically 3 type के planes होते हैं सबसे पहला जिसमें ailerons होते हैं और एक rudder होता है, दूसरा होता है delta wing तो इसमें ailerons और elevator एक साथ ही काम करते हैं rudder इसमें नहीं होता और तीसरा होता है V-tail जिसमें rudder और elevator एक साथ काम करते हैं तो इस video में मैंने यहां पर जो plane बनाया है वो normal basic plane है तो इसमें single aileron नहीं है इसमें dual ailerons है सिंगल aileron में हम क्या करते हैं कि दोनों servos को एक साथ connect करते हैं Y-Cable से और उसे लगा देते हैं aileron के channel number 1 पे dual ailerons में हम क्या करते हैं दोनों servos को अलग-अलग input करते हैं हमारे receiver में उसकी setting अलग होती है तो यह रहे दो types के अब यहाँ पर आपको तीन knobs मिलते हैं सबसे पहले aileron का उसके बाद elevator का और उसके बाद rudder का यह कुछ नहीं है दोस्तो basically gain है easy language में समझाओं तो sensitivity कि आप कितना sensitive आपके इस flight controller को बनाना चाहते हो तो as a beginner हम इसे 20 से 40% पर ही रखेंगे लेकिन मैं demonstration के लिए आपको full 100% पर रखे दिखाता हूँ ताकि आपको पता चल जाएगा कि flight controller हिलने के बाद कैसे servos को control करता है तो directly jump करते है wiring के उपर इसके साथ हमें 4 servo cables मिल जाती है जिसमें से एक servo cable बहुत ही special है विकाज उसके एक end पे it looks like normal लेकिन उसका जो outer end है वहाँ पर तीन different parts करके दिये हुए है एक है orange एक है red और एक है brown लेकिन तीनों के तीनों signal part पर लगे हैं उपर का part होता है signal यहाँ पर NX4 EVO में total दो parts है सबसे पहले तो in उसके बाद में out out वाला part बहुत simple है वो second time देखेंगे सबसे पहले देखते है in वाला part तो multi में सबसे पहले servo cable की ये वाली end डाल देनी है अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है उपर का portion है signal, center का है positive और last है negative तो उपर आना चाहिए orange, center में red और नीचे brown यहाँ पर मैंने receiver लिया है 6 channel का, लियान रखना है 6 channel से कम channel वाला receiver आप ना यूज करें तो better रहेगा अभी multi में जो हमने wire लगाई है, उसकी output wire सबसे पहली याने orange वाली हमें लगानी है receiver के channel number 1 पे इसकी जो second wire है which is red उसे हमें लगानी है receiver के channel number 4 पे याने redder channel पे और इसकी जो third wire है which is brown उसे हमें लगानी है receiver के channel number 5 पे तीनों की तीनों wires signal port पर ही लगेंगे, अभी second connection है elevator का, elevator simple है एक cable लो आप servo cable उसे यहाँ पर elevator के अंदर डालो और उसका जो दूसरा point है उसे हमें receiver के second channel पर डालना है which is elevator channel, now third is aileron right, अभी right aileron है, अब आप बोलो के इसे तो हमें aileron में डालना पड़ेगा लेकिन aileron में हमने तो पहले ही डालके रखा है, इसलिए कहां था यह थोड़ा सो complicated है यहाँ पर आपको aileron right को डालना है battery या VCC वाले terminal पर, जो होता है हमारे 6 channel receiver का सबसे last वाला terminal वहाँ पर आपके इसमें battery लिखा रहेगा या फिर VCC लिखा रहेगा, अभी सबसे last है emergency वाला तो emergency mode वाला हमें लगाना है receiver के channel number 6 पर, अभी यहाँ पर एक channel खाली है which is channel number 3 और आप सभी जानते हो कि channel number 3 होता है हमारी motor, तो ESC के BC को हमें channel number 3 पर लगा देना है तो यह हो गए दोस्तो in के connections, अभी out के connections देखते हैं, out के connections बहुत ही simple है बस इसे थोड़ा ध्यान रखना है आपको क्योंकि हमने यहाँ पर दोनों ailerons को अलग-अलग लगाया है तो उस case में left aileron जाना चाहिए aileron पर, right aileron जाना चाहिए right aileron पर, elevator तो हमें elevator पर ही लगाना है और rudder भी हमें rudder पर ही लगाना है तो यह थे finally connections flight controller के हमारे receiver के साथ तो finally यह हो गए है हमारे connections flight controller के साथ ESC receiver सब मिला के और servos भी अभी सबसे पहला mode मैं यहाँ पर डाल देता हूँ T क्योंकि हमने दोनों अलग-अलग ailerons को लगाया है अगर यह delta wing configuration होता तो आपको D select करना पड़ता और अगर यह V tail होता तो आपको V select करना पड़ता अभी यहाँ पर friends मेरा जो transmitter है वो है FSI6 का यह है 6 channel तो battery connect करने के बाद आपको कुछ seconds wait करना है जब तक आपका flight controller on नहीं हो जाता और यही सबसे important step है क्योंकि जैसे ही आप आपके receiver को power करते हो तो आपको आपका plane steady और level रखना है क्योंकि यही वो time होता है जाप पर आपका flight controller calibrate होता है अगर आपके plane को तेड़ा रखोगे तो आपका flight controller भी तेड़ा calibrate होगा जैसे ही flight controller calibrate हो जाएगा सारी servos उनके initial positions पर आजाएंगी और अभी it is ready to use तो मैं अभी आपको transmitter के 3 modes भी दिखा देता हूँ तो पहले mode में होता यह है जैसी आप first mode select करते हो तो अगर आपका plane हवा में रहेगा और हवा उसको left की तरफ roll करने का सोचेगी तो आपका plane again stable हो जाएगा और नीची की तरफ जा रहा है फिर भी again सीधा हो जाएगा left yaw कर रहा है तो again straight हो जाएगा right yaw कर रहा है तो straight हो जाएगा अभी ये roll, page yaw क्या है मैंने एक special video बना है जापकर आपको flight controls के basic समझ जाएंगे वो video भी ज़रूर चेक करना transmitter का switch जब आप first position पर रखोगे तो ये flight controller आपके flight को हमेशा stable रखेगा हवा की वज़े से जितने भी disturbances आते हैं flight के control surfaces पर उन्हें ये flight controller stabilize करता है second mode की बात करो तो वो simply manual mode है तो इसमें आपका flight controller off हो जाता है यहाँ पर जो LED है flight controller की वो blink करना बंद कर देती है या फिर solid on की भी off हो जाती है तो हमेशा याद रखना second mode is manual mode इसमें आपका flight controller work नहीं करेगा now third mode is very interesting third mode में flight controller की जो light है वो fast blink करती है अब ये mode क्या है मैं आपको बताता हूँ अगर आप आपके plane को left turn करना चाहते हो और left turn करने के बाद आप stick छोड़ देते हो तो आपका plane left ही रहेगा similarly अगर आप आपके plane को थोड़ा सा right roll करते हो और stick को छोड़ देते हो तो आपका plane उसी position पे lock हो जाएगा ये जो third mode है वो basically आपके plane को lock करता है उस position में जिस position पे आपने उसे lock करवाया है आपके plane को रखोगे वो उसी position में रहेगा अब यहाँ पर मैं आपको diagrams और इस setup के हिसाब से समझा रहा हूँ इस flight controller को मैं मेरे plane में भी install करने वाला हूँ तो उस समय आपको पता चल जाएगा कि actual में flight controller कैसे work करता है तो फिलाल यह रहे तीन modes और यह है सबसे बढ़िया सा सस्ता NX4 EVO upgraded version है flight controller का जिससे आप easily purchase कर सकते हो मैंने अभी तक चितने भी flights उड़ाए हैं दोस्तो सारे के सारे manual mode में उड़ाए हैं मैंने एक भी बार flight controller use नहीं किया है तो मैं आपको भी यही recommend करूँगा कि आप जितने ज्यादा manual flights लोगे उतना ही ज्यादा control आप easily सीख पाऊगे आपके plane को करना फिर ओ कितनी भी हवा रहे कैसे भी weather condition रहे आप बढ़िया pilot बन सकते हो If you want the part 2 जहाँ पर मैं इसे actual plane में लगा कर उड़ाउं तो please comment करके बताना और ऐसे ही amazing video से knowledge अगर आपको मिलती है तो channel को भी subscribe करना और मिलते हैं next video में